नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम पूरे भारत के लिए मूंग की बेस्ट उत्पादन देने वाली गर्मी वाली टॉप पाँच किस्मों के बारे में बात करेंगे दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों, ये बम्पर उत्पादन देने के साथ ही साथ इनमें पीला वायरस रोग यानी येलो वेन मोजेक वायरस रोग न के बराबर लगता है, यानी दोस्तों पीले रोग की दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों, इन किस्मों का आप बीज कहां से प्राप्त करें, इनके बारे में भी video के अंत में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी पहली किस्म है I P M दो हज़ार पाँच सात, जिसे विराट के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, यह बहुत ही ज़्यादा बोई जाने वाली गर्मी की मूंग की किस्म है। यह मात्र बावन से पचपन दिन के अंदर ही ग्यारह से बारह क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज दे देती है और अधिकतम चौदह क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक यह उपज दे देती हैं। दोस्तों, इसे पूरे भारत के अंदर लगाया जा सकता है। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी दूसरी किस्म है I P M चार सौ दस तीन, जिसे शिखा के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, यह भी बहुत ज़्यादा बोई जाने वाली किस्म है क्योंकि यह काफ़ी अच्छा उत्पादन देती है। दोस्तों, यह मात्र अट्ठावन से पैंसठ दिन के अंदर औसतन बारह से तेरह क्विंटल और अधिकतम पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज दे देती है। दोस्तों, इसे मध्य, उत्तर और पश्चिमी भारत के अंदर लगाया जा सकता है। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है पी डी एम एक सौ उनचालीस, जिसे सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, यह साठ से पैंसठ दिन के अंदर औसतन बारह क्विंटल प्रति हेक्टेयर और अधिकतम पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज दे देती हैं। दोस्तों, ये वैसे तो इस किस्म को पूरे भारत में लगाया जा सकता है, लेकिन यह यूपी में सबसे ज़्यादा सूटेबल किस्म रही है। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है एच यू एम hum 16, जिसे मानवीय जल कल्याणी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, यह भी बहुत ही बेहतरीन किस्म है जो मात्र साठ से पैंसठ दिन के अंदर दोस्तों चौदह से सोलह क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज दे देती हैं। दोस्तों, यह पूरब और उत्तर भारत के लिए सबसे सूटेबल किस्म मानी जाती है। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है पूसा पिचानवे इकतीस, जो मात्र साठ दिन के अंदर बारह से पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज दे देती हैं। दोस्तों, यह दिल्ली व उसके आसपास के राज्यों के लिए सूटेबल किस्म है। दोस्तों, ये तो थी टॉप पांच मूंग की किस्में, लेकिन दोस्तों कुछ अन्य किस्में भी हैं जो भी गर्मी के अंदर काफ़ी अच्छा उत्पादन देती हैं, उन्हें आप गर्मी के मूंग के लिए लगा सकते हो, जिनमें पूसा विशाल, वारंगल दो, हम बारह, I P M दो तीन, बसंती, I P M दो चौदह आदि को भी आप लगा सकते हो गर्मी के अंदर। ये भी अच्छी किस्में, अगर ऊपर वाली पांच किस्में नहीं मिलती है तो आप इनमें से भी लगा सकते हो दोस्तों मूंग की किस्मों में। दोस्तों, अगर बात करें कि इनका बीज आप कहां से प्राप्त करें, तो इनके बीज प्राप्त करने की कई ऑप्शन है। जैसे आपके आसपास में बड़ी खाद बीज की या कृषि की दवाइयों की दुकान हो खाद बीज की, तो वहां से आप प्राप्त कर सकते हो, प्रतिष्ठित दुकान हो। दूसरा, हर जिले के अंदर नेशनल सीड कॉरपोरेशन जो कि भारत सरकार का ऑफिस होता है, इनका ऑफिस हर जिले के अंदर होता है, एनएससी का ऑफिस, वहां से आप प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एनएससी के हेल्पलाइन नंबर दे दूंगा, तो आप वहां से पूछ लीजिए कि हमारा जो जिले का ऑफिस है वो कहां पर है और उसकी हेल्पलाइन नंबर क्या है। तीसरा उपाय दोस्तों, जहां से ये किस्में निकाली गई हैं, यानी जिस यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट, सरकारी इंस्टीट्यूट से ये निकाली गई हैं, वहां से भी आप प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों जो किस्में जहां से निकाली गई हैं वहां के आपको स्क्रीन पर जो एड्रेस दिख रहे हैं वहां से आप भी खरीद सकते हो, इस यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, तो वहां से आप खरीद सकते हो। ये तीन चार ऑप्शन आपके पास होंगे, तो जहां से आप खरीद सकते हो। दोस्तों आशा करता हूं कि यह video आपको बहुत ही पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो video को लाइक करें और भारतीय किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंच सके। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।